तो आज हम बनाएंगे लड़ो को पाल के लिए ब्रस्त कपड़े का मैं कटिंग कर लिया है तो इसकी मेजर्मेंट इस तरह है आप अपने जैसे आपका विक्रा है उससे सबसे आप मेजर्मेंट लेंगे तो मैं यहाँ इसको चार इंचस की लंबाई लिये हैं अ हार मतलब जो हमारे मतलब उसका हीट है चार इंच का है और यह कपड़े के जो घह के लिए लंबाई लिये है Content अब इसी तरह यह अस्तर बेशार भी कटिंग कर लिया है अब जो ऊपर का जो हम बनाएंगे बॉड़ी के लिए उसके लिए भी यह आठ इंच की लंबाई है और तीन इंच की चोड़ाई है तो कपडे तो बस इतना ही लेना अब इसमें हम यह वाले लेस लगाएंगे एक यह इस तरह वाली दूसरी ल नीचे जो हमारा वाटन पाथ है उसको कड़क करने के लिए पेपर पेश्टिंग लिए हैं दो इंच चोड़ाई की तो इसमें तो कपड़े के कटिंग बग्रम की चोड़ाई दो इंच लिया है और लंबाई जितना हमारा जो कपड़ा है उसी की तरह 25 इंच करी तो अब यह ह प्रेपरीग है अस्तर वाले और वकरम को तीनों को एक साथ अटेच करेंगे तो पहले हम यह में फेपरीग है उसको सीरा रखेंगे फिर उसके उपर अस्तर वाले कपड़े को रखेंगे और फिर जो हमारा वक्रम वाला पीस से जो पेपर पेस्टिंग का उसको रखेंगे तीनों को एक साथ अटेज करने में यह हम इसमें सिलाई लगा लिए हैं अब इसको हम सिधा अब लें अब इसको सिधा कर लिए अब लेस लगाना स्टार्ट करेंगे तो पहले नीचे हमार यह कीरान वाली लेस लगाएंगे और फिर दो लेयार और दूसरी वाली जो लेस है उतको लगाएंगे तो इसमें हमें जो यह अस्तर और जो में फेब्रीक है उसको सिधा किया है उसमें लेस लगाएंगे तो पहले यह वाली लेस लगाएंगे किरान वाली तो यह लेस अटेज कर लेंगे इसी तरह हम दूसरी वाली भी अटेज कर लेंगे आधा हिंच के दूरी में लगाएंगे तो यह लेस को अटेज कर लेंगे हैं हम दोनों टाइप का अब किनारे के हो सिलाई लगाएंगे वाली तो यह दोनों साइट के किनाले को स्टीच कलने है अब हम इसमें प्लेट से बनाएंगे तो चोटा चोटा प्लेट से बनाएंगे तो इस तरह प्लेशन बना लेना है अभी हमारा घेर बनके रेडी होके है अब हम नीचे तो इसको डबल करके स्टीच कर देंगे तो इस पट्टी में भी लेस लगा लेंगे अब इससको कटिंग कर देंगे अब यहां आधे में इसको जोइन कर देंगे अब कर दो अब यह जोब हम कर दो अब यह कर दो अब यह जोब खेर बनाएंगे उसका इस अधर में निशान कर लेंगे तो यह सेंटर में कट्स लगाएंगे और इसका सेंटर लेके इसको अटेच करेंगे तो यह जो हमारा गेर है वो सिधा रहेगा और जो पट्टी है उल्टा रहेगा जब पट्टी अटेच हो जाएगी तो यह दूसरे साइट को भी हम इल्टा ही इसको यहां मिला के अटेच करेंगे करेंगे. इसी तरह हम यह दूस्या साइट के भी पट्टी को इसके सब अटेच कर देंगे इसको इसको अटेच करते समय ध्यान रखना है कि इसको यह उल्टा ही अटेच करना है फिर इसको हम पल्टेंगे तो यह सिधा हो जाए अगर हम इसको ऐसे सिधा अटेच कर दिये तो फिर वह बर बर हो जाए इसको इध्यान रखना है कि उल्टा ह तो गाइस हमारे वस्त बन के तयार हो गया है इसी कर आप भी बहुत असानी से घर में ही बना सकते हैं पांच मिलट में ही आपका तयार हो जाएगा अपना मन्चा वस्त तो इसी तरह आप भी बनाईए तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो ये वीडियो को लाइक करिए चैनल में पहले बार आएं तो सिस्क्राइब करिए और वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जलूर बताएगे थैंक्यू फर वाचिंग